बेलारूस की बात करते हैं, आ जहां से ऐसी ख़बर सामने आई है जिसने 31 शक्ति शाली देशों में तहलका मचा दिया है एमर्जेंसी मीटिंग शुरू हो गई है, वजह है 30 सेकंड का एक वीडियो और इस वीडियो में बेलारूस ने अपने देश में मौझूद परमारू बम का बटन दिखा दिया 30 सेकंड के इस वीडियो में दुनिया में संसानी मचा रखी है सिर्फ 30 सेकंड के इस वीडियो में दुनिया को तीसरे विश्युद की जहलक्यों दिख रही है इस एक वीडियो से 31 देशों में एक साथ क्यों एमर्जेंसी सारन बच उठा है सबसे पहले इस वीडियो को देख लीचे इस वीडियो में रेकॉर्ड हुई आवाज को सुनीचे नहीं है și , वीडियो में है इस वीडियो में जीडियोementsी 컨स्वी भीली इस वीडियो में इस प्राउम सारे हो क्यों है थогले पर दे Columbaćsz घुझान तो निदून शोने को सिंवालीजिम जानिमाइब भी उचकी उच्छ के राच्छा मंट्रेव वेक्टर स्वेनने और बेलारूस के रक्षा मंत्री अपने राश्षा बेलारूस के रक्षामंत्री का कहना है कि यह नी सोंचास में सोव्यत संका बनाया गया पहला प्रदिकात्मक पर्मारूपम का मॉडल है पर पर बेलेशं सोव्यत साथ एė sağ डिर कर दो न पार प्रादेटां सी तक्ति अमार कर ड्रारो घ्रज्ली ब stimulants साथ एल्च उवा प्रादेब का तछिए रवस्चानार dej वोब ड उता क Crotkin में पर दो ओ सॉ. यह बंब बंड पर पेहा है octopus слск buttų ≃ех याजरनाय बूंबा को पूरी दुनिया को पता है कि रूस ने अपने पर्माणू बमों को बेलारूस के साथ रूस के राश्टरबदी व्लादे मेर्पोतन इसकी पुष्टी कर चुके हैं कि पर्माणू बमों की पहली घेप बेलारूस पहुंच गई है और अब बेलारूस के रक्षा मंत्री वेक्टर स्वेनिन ने उस पर्माणू बम के मॉडल को लोकाशेंको को बेंट कर दुनिया के सामने न्योक्लियर पिक्चर पेश दिए साथ ही साथ बेलारूस से खार खाये देशों को बिना कुछ कहे बहुत ही बड़ी चेतावनी दे दिये आगे बढ़ने से पहले लोकाशेंको और वेक्टर स्वेनिन के बीच इस मौके पर क्या बाग शेत हुई इसे सुनने चाहिए इसे सुनने चाहिए इसे स्वारी जार बावने जो आट को बाष्स की बावने के बावने दोली उसे ला-ट लेए आट लिए्ट ता इस एंवारी को बीचेु चाहिए एली आड़ीन जाये पहां बाश्रा जा पाफ बाष्टा आम ए यार समयों झालीन गाया बार बाली ऊप्ट आब उदिसे इस वीडियो के सामने आने के बाद दुनिया में बढ़ गया है पर्मानो फीवर नैटो कैम्प्स में फैल गया है न्यूक्लियर फीवर सवाल है क्या बेलारूस और रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस क्या तीसरे विश्य युद्ध को कर दिया है फिक्स इस वीडियो को देख पेंटागन हुआ परिशान ब्रिटन हुआ है रान नैटो देशों में खलबली दुनिया पर्मानो युद्ध के खौफ से डरी क्योंकि अब मश्किल है लोकाशेंक को और पोतिन को मनाना बन गया है नया ठिकाना, शुरुग हुआ पर्माणो बं को लगाना, बेलारूस पहुँच गया एंटमभाऊ, पर्माणो बं के नय सेंटर से नैटो हुआ बेदा, क्योँकि पर्माणो युद्ध के ख़द्रे से नेट्रो हुआ हलका, अमेरिका बरिशान, ब्रिटन का मिट सकता है नामों निशान रूस ने बेलारूस में पहले अपना परमाणू हत्यार तैनात किया और अब वैगनर आर्मी के वहां पहुशने के बाद से परमाणू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा बढ़ सकता है क्योंकि पश्यमी मीडिया ने दावा किया है कि बेलारूस में परमाणू ठिकानों के पास वैगनर के 8000 लड़ा के पहले से तैनात है सवाल ये है कि क्या पुतिन के बाद अब बेलारूस के राश्रपती और अग्मेंदर लुकाशेंको वैगनर के लड़ापों को अपने दुश्मनों के खलाफ उतारने वाले हैं क्योंकि बेलारूस में एक तरफ परमाणू ठिकाने तैयार हो गये हैं वहीं अब वैगनर रुप के कैंप बन रहे हैं और जो पूर कसर बाकी थी वो पुदिन के परमाणू हथियारों वाले बयान से पूर हो जाता है जोड़्यों चैहे हैं कि अच्छा लाइड़की थान बेला रूस की धर्तिकर होने वाला है क्या महीनों से पर्मारू हत्यारों की धमकी देते आ रहे पुतिन अब वाकई उन्हें चलाने की मोड में लग रहे हैं रूस में योक्रेन के उत्तर में बेला रूस में पर्मारू हत्यार उता दिया है रूस पर्मारू हत्यारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ योक्रेन के पूर में खुद बैठा है वहीं उक्रेन के दक्रिम में काला सागर में भी पुतिन की पर्माणू पंडूबिया जैना थे और उसके उत्तर पश्चिम में पोलन के पास रूस के कलेनिन ग्राथ में भी पर्माणू हत्प्यार मौचू थे 1991 में सोवियत संग के पतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है पर्माणू बं रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर पर्माणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारूस में रूस की मिसाइले तनी होई है बेलारूस में रूस के लड़ा को विमान गरज रहे है बेलारूस में रूस के टैंक दोड रहे है बेलारूस में रूस की सेनिक मोर्चा बना कर गटे हुए बेलारूस में रूसी मिसाइलों की तैनाती से नैटों में पहले से ही खलबली मची थी अब बेलारूस में रूस की परमाणू हथियार भी फिट हो गए है रूस बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की ट्रेनिंग दे चुका है इस ट्रेनिंग का मतलब है कि बेलारूस की सेनी कब पुतिन की पर्माणू मिसाइल को फायर करना सीब गए है और अब रूस का पर्माणू बम ही बेलारूस पहुँच गया है अब ऐसे में ओर्डर पुतिन का होगा या फिर बेलारूस के राश्टपदी अलक्जंडर लुकाशेंको का ये बड़ा सवाल में लेकिन अगर मैसाइल बेलारूस में है तो इस पर लुकाशेंको के ओर्डर से कौन इंकार करेगा बेलारूस में रूस के परमाणू हत्यारों की तैनाती का सबसे अधिक खत्रा योक्रेन की राजधानी क्यूपो है क्योंकि बेलारूस योक्रेन का पडोसी देश है और उसके बॉल्टर से क्यूप ज्यादा दूर नहीं है दोनों के बीच फाजला 90 किलोमेटर के आस पास का ही है बेलारूस में परमाणू हत्यारों को उतार कर पुतिन की तैयारी योक्रेन को दो दिशाओं में गेरने की है रूस खुद योक्रेन का पडोसी है इसी वज़े से पिछले साल रूस की सेना योक्रेन के उत्तर में बेलारूस से ही घुसी थी रूस के साथ-साथ बेलारूस में भी परमाणू हत्यारों का अड़ा बन जाने से योक्रेन के साथ-साथ नैतो के भी होश उड़े हुए है क्योंकि इससे नैटो भी पुतिन के पर्मानों बमों के डिरेक्ट वेडार पर आ गया है इसकी वज़ा ये है कि बेलारूस, पोलेट, लिथुआनिया और लाफिया जैसे देशों का भी पडूसी है बेलारूस इनसे 1250 किलोमेटर लंबा बॉर्डर साजा करता है और पोलेट, लिथुआनिया और लाफिया नैटो के सदस्य है बेलारूस की अपने इन तीनों पडूसियों से रत्ती भर भी नहीं बनती अब तक वो अपने दुश्वनों को बस धमकाता रहता था लेकिन अब उसे रूस के पर्मानों बमों की ताकत मिल गई है अब रूस के वियोगे बम बेलारूस की जमीन पर तैनातों गए है जिसके चलते योपरेंग से लेकर अमेरिका की अभवाई वाला नैटो भी परिशान है सिर्फ अतना इन रूस में दाबा किया है कि उसने वैलारूस के सैनिकों को पर्मानों हद्यार चलाने की पूरी ट्रेनिंग दे दिये अर अब बेलारूस में रूस के परमानों बम भी पहुच गया प्राफ के अ kahताना है न रही है, परशें के बार केरे को रहे प्रosis आ. मुया मुट आ का बेन sık रहा है, को अ है कि न न हमे न एो इस लड एम इसम परा न था हैXT freundin God I-mm ऊ हैans, को अ हम आ लाएके mix in a रहे हैं. अ ज न पर बें試 how to be different. के उन द rain do so. यही वज़ा है कि अब नैटो देशों से आवाज उखने के लिए प्रूस और बेलारूस की परमारू में को तोड़ने के लिए बसक्त का रिवाई का समय आगया ऐसी में अगर नैटो ने वेला रूस के खिलाफ युद्ध छेडा तो रूस भी उसमें फूर पड़ेगा और रूस के युद्ध में शामिल होने के बाद विश्व युद्ध का होना तैख